धन्यवाद सभापती मौधाया आपका बहुत बहुत आभार गयत्स करती हूँ आपने मुझे एक बेहधी मैं तो पूर्ण विशेपर अपनी बात रखने का आज मौका दिया है और मैं सोचती हूँ कि शायद मैं अपनी बात रख दूँगी उसके बाद आप भी मुझे सहमत होगी काफी सारे सांसद मेरे बात करने से पहले असोसियेट करने की तयारी में है मैं मैं समझती हूँ कि पिछले साल में भारत सरकार की प्राथमेक्ता करोना से हो रही जूज में अपना योगदान देनी की रही इसके चलते सांसदों का जो स्थानिय विकास निधी है उसका पूरा वर्गी करन जो है वो अगले साल तक के लिए करोना से जूजने के लिए कर दिया गया है पर लोग जिस उम्मीद से जिस भरोसे से हमको चुनके देते हैं तो हमसे कुछ उम्मीदे भी रखते हैं महाराष्ट सरकार जो फिलाल अभी है राजमे सरकार हमारी तो महाराष्टों के सांसुदों की तो इतनी दुरगत हो गई है मैडम कि हमारे कार्यकाल में जो काम मंजूर होके आये थे फिलाल जो सरकार है वो वही काम रट किरे जा रही है तो हम जब जनता के सामने जाते हैं तो कोई विकास का काम लेकर हम जा नहीं पार हैं तो मैं चाहती हूँ आपके माध्यम से दर्खवास करना कि सरकार इस बारे में पुनर विचार करें अगर सो पिसदी नहीं तो कुछ हद तक तो हमारे जो स्थानिय विकास निदी हैं उसको हमें यूज करने की अगर सहूलियत सरकार दे पाए तो हम भी कुछ काम ले करके जनता के सामने जा पाएंगे क्योंकि इससे भी इंट्रास्टर्चर डेवलप्मेंट का ही काम होगा मुझे लगता है कि आज मौदू सारे सांसद मुझे से रिलेट कर पाएंगे मैं आपके माध्यम से ये द्वरखास करना चाहती हूँ कि पिर जाके जनता में उनके मुद्दे उठाने के लिए और चुनाओ के चलते उनके सामने जाके कि वोट की अपील करने के लिए हमारे पास कोई तो चहरा हो करोना में बहुत अच्छा काम किये हैं पर ये भी हमारे जिम्मेदारी है कि हम इंस्स्रक्चर कुछ खड़ा कर सके हमारे निधी से तो मैं आपके माध्यम से ये मांग करना चाहती हूँ कि सांसदों को अपने स्थाने विकास निधी खर्च करने की सहुलियत भारत सरकार जरूर दे धान्यवाद